देखिए दोस्तों, थोड़ा ही चलाएंगे हम क्योंकि कॉपीराइट इश्यू हो सकता है।
Hello दोस्तों, तो कैसे हैं आप सभी। मैं हूं आपका भाई लक्की। दोस्तों, आपका भी कभी ऐसे कोई काम करते करते ईयरफोन टूट जाता होगा या कट जाता होगा, तो आप इसे क्या करते हैं, फेंक देते हैं। लेकिन हम इसका भी यूज़ करेंगे। देखिए, मैंने इसे दो भागों में काट लिया है और इनके वायर को छील लिया है। देखिए, इसमें से दो वायर निकलेंगे इसके स्पीकर के और एक में से चार निकलेंगे, जो कि हमारे दो ही काम के होंगे स्पीकर वाले। दो वायर हमारे माइक के हैं, बट वो हम कनेक्ट नहीं करेंगे। हमें ऐसा कोई पुराना आपके पास नेक बैंड पड़ा हो, उसमें से आप ब्लूटूथ सिस्टम निकाल सकते हैं। ये लोकल आते हैं, इनकी बैटरी जल्दी ख़राब हो जाती है, बट हम इसका यूज़ करेंगे। या फिर इसके जो ईयरफोन के वायर हैं वो टूट जाते हैं, बट हमारे लिए कोई चीज़ वेस्ट नहीं है। देखिए, इसमें कुछ इस टाइप का सा मॉड्यूल निकलता है, इसे नेक बैंड ब्लूटूथ मॉड्यूल बोलते हैं। और इसमें पूरा सिस्टम हम इस टिक टैक की डब्बी में फिट करने वाले हैं। सबसे पहले हम इसके वायर को डी सोल्ड कर लेंगे, जो इसमें कनेक्ट हुए हुए थे वायर, बैटरीज के भी और ईयरफोन्स के भी। तो देखिए, हमने डी सोल्ड कर लिया है इसे, और हमें आ, हम जो है इसको यहाँ पर कुछ इस तरीके से फिट करेंगे और यहाँ पर इसके जो तीन बटन होते हैं वो लगाएंगे। बट दोस्तों, ये स्टेप सबसे हार्ड होने वाला है, तो वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिएगा। तो देखिए, पहले मैं इसके बटन्स के हिसाब से यहाँ पर निशान लगा लेता हूँ। भाई ये बटन यहाँ है तीनों, ठीक है दोस्तों। फिर उसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पर होल कर लेंगे ताकि हमारे बटन अच्छी तरीके से फिक्स हो सके।
तो देख लो दोस्तों, हमने ऐसा कर दिया है यहाँ पर। और हम यहाँ भी एक छोटा सा कट लगा देंगे ताकि हमारा जो ईयरफोन है उसको हम इसके थ्रू पास कर सकें। देखिए कुछ इस तरीके से। और यहाँ पर हम एक नॉट लगा देंगे ताकि कभी वायर खिंच जाए तो टूटे या निकले नहीं। हमने नॉट लगा दिया है। देखिए ये इसमें अटक जाएगा अगर वायर खींचेगा भी तो। और इस वाले वायर को हम इसका जो ढक्कन है उसमें से पास करेंगे। मैंने चार्जिंग के लिए भी काट लिया है इसको। अब इस मॉड्यूल को हमें इसमें फिक्स करना होगा, बट उससे पहले हम जो वायर है उसे सोल्ड कर लेंगे। देखिए एक तरफ वाले वायर ये जो आर प्लस और आर माइनस लिखा हुआ है उसमें सोल्ड करेंगे, और बैटरी के इनमें भी कर सकते हैं आप। आर मतलब राइट वाला, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि आप राइट वाला राइट में ही करें, आप कैसे भी कर सकते हैं, साउंड प्रॉपर आएगा। ये देखिए हमने एक को सोल्ड कर दिया है। अब हम बैटरी का वायर सोल्ड करेंगे। एक बार हम पहले ये वाली बैटरी लगाकर चेक कर लेंगे कि हमारा प्रॉपर वर्क कर रहा है या नहीं। ऑन करते हैं हम इसको, बिल्कुल ये परफेक्टली ऑन हो रहा है। अब हम जो हमारा लेफ़्ट वाला ईयरफोन है उसे भी इसमें कनेक्ट कर लेंगे इसके थ्रू पहले पास करके। तो देखिए दोस्तों, मैंने कंप्लीट वायरिंग कर दी है। अब आपको समझा देता हूँ। देखिए ये हमारा राइट वाला साइड का हो गया और इसे मैंने ग्लू गन लगा दी है ताकि हमारा वायर टूटे नहीं। और ये लेफ़्ट वाला हो गया हमारा। और ये ये बैटरी मैंने छोटी वाली लगाई है, आप चाहे तो मोबाइल वाली भी लगा सकते हैं। उसके लिए आपको बॉक्स थोड़ा बड़ा लेना होगा। तो हमारे कनेक्शन कंप्लीट हो चुके हैं। अब बारी आती है इसको इसके अंदर अच्छी तरीके से फिक्स करने की, और सबसे इम्पोर्टेंट और हार्ड स्टेप ही यही है। वीडियो अगर अच्छी लग रही हो तो इसे लाइक कर दीजिए।
देखिए दोस्तों, इसे होल्ड कराने के लिए हम इस एम डी एफ बोर्ड के पीस का यूज़ करने वाले हैं। तो देखिए हमने इसे फिक्स कर दिया है, क्योंकि दोस्तों इसे फिक्स करने में ही हमारा आधा से एक घंटा लग गया। सारे बटन प्रॉपरली वर्क कर रहे हैं और मैंने वायर्स पे भी ग्लू गन लगा दी है और बैटरी को भी हम इसके अंदर डाल देंगे। ये हमारा बनके एकदम रेडी हो चुका है और हमने इस पे ढक्कन भी लगा दिया है और थोड़ा सा एल पी लगाकर इसे फिक्स कर दिया है। अब दोस्तों इसका थोड़ा लुक बदलने के लिए हम इस पे कुछ डेकोरेट या कोई चीज़ लगाएंगे। तो देखिए मैंने इस पे वेलवेट का कपड़ा लगा दिया है क्योंकि मेरे पास में यही था, और एक हिस्सा मैंने इसका ओपन ही छोड़ दिया है। बटन इसके प्रॉपरली वर्क कर रहे हैं।
देखिए दोस्तों, ये हमारा पूरा बन के कंप्लीट हो चुका है। अब हम इसकी टेस्टिंग कर लेते हैं। तो सबसे पहले तो हम इसे ऑन करते हैं। यहाँ से मैं आपको इसकी आवाज़ भी सुना दूंगा साथ ही साथ ही। मैं ऑन करता हूँ इसे। देखिए दोस्तों, ऑन हो चुका है ये। इसकी लाइटिंग आपको ज़रा रोशनी में कम दिखेगी, इसकी लाइटिंग आपको देख सकते हैं जैसा कि आप हल्का हल्का ब्लू कलर का ब्लिंक कर रहा है इसके अंदर। आइए इसे हम कनेक्ट कर लेते हैं सिंपली। ये हम ब्लूटूथ में आ चुके हैं और यहाँ हम इसे स्कैन कर लेते हैं सिंपली। देखिए दोस्तों, ब्लूटूथ म्यूज़िक नाम से आ रहा है। ये हमारा कनेक्ट हो चुका है जैसा कि आप देख पा रहे हैं। अब देखिए दोस्तों, सॉन्ग प्ले कर रहा हूँ मैं और वॉल्यूम फुल कर देता हूँ इसकी, और आप इसका साउंड सुन सकते हैं। दोस्तों इसका जो बेस है वो बहुत बढ़िया है क्योंकि ये आईफोन की लीड है, इसीलिए इसका साउंड और बेस बहुत बढ़िया है जैसा कि आप सुन पा रहे हैं। यहाँ से आप वॉल्यूम कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। मैं वॉल्यूम बढ़ा देता हूँ, फुल है वॉल्यूम हमारी।
दूसरा कोई सॉन्ग लगाता हूँ मैं जिसमें आपको इसका बेस सुनाई दे। देखिए दोस्तों, थोड़ा ही चलाएंगे हम क्योंकि कॉपीराइट इश्यू हो सकता है। देखिए देखिए दोस्तों, वीडियो अगर अच्छी लग रही हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक और चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, ताकि हम आपके लिए ऐसी ही नई नई वीडियो लेके आ सके। आप इसको अपने शर्ट में या टी शर्ट में भी टांग सकते हैं आसानी से।
और इसमें ये बटन्स कोई काम नहीं करेंगे क्योंकि इसका वायर कनेक्शन उस सिस्टम में नहीं था, इसीलिए हमें वॉल्यूम कम ज़्यादा करने के लिए यहाँ पर जो बटन दिए गए हैं उनका यूज़ करना पड़ेगा। कॉल अटेंड और रिजेक्ट करने के लिए भी इनका ही यूज़ करना होगा हमें।